एक genius marketing strategy सिर्फ तभी genius मानी जाती है जब उसको करके आपका कंपनी या प्रोडक्ट बहुत ज्यादा वायरल हो जाए एंड उसी वायरलिटी की वजह से आप मार्केट में जाके बहुत सारे प्रोडक्ट्स को सेल कर दो। एंड ऐसी ही एक genius marketing strategy use करी थी id fresh नाम की एक कंपनी ने, जो ready to make idli dosa batter packets के अंदर सेल करते हैं, जिनने फाइनेंशियल ईयर 2022 में 454 करोड़ का रेवेन्यू अर्न किया है। id fresh company को स्टार्ट किया था pc Mustafa ने अपने चार कजिन भाइयों के साथ। Mustafa के फादर डेली वेज लेबर थे एंड उनकी मदर एक हाउसवाइफ। एंड ऐसी फैमिली एंड इनकम ग्रुप से आगे बढ़ के आज Mustafa 500 करोड़ का बिजनेस रन करते हैं। एंड id fresh company की ये story definitely RAGS to RICHES वाली एक स्टोरी है। हम मिडिल क्लास लोग बहुत सी बार सोचते हैं कि हमें कुछ बड़ा बिजनेस बनाना है, लेकिन हमें उसे बड़ा बनाने के लिए पैसे नहीं है। But after hearing this genius marketing strategy आपको लगेगा कि शायद आपको पैसों की जरूरत नहीं बल्कि एक genius आइडिया की जरूरत है। इसलिए video में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस आपसे मिस ना हो। सो Mustafa और उसके कजिन्स 2005 में एक छोटी सी शॉप में ये इडली डोसा बैटर अपनी लोकेलिटी में सेल करते थे प्लास्टिक पॉली बैग्स में। बट ज्यादातर लोग उसे परचेज करने में डरते थे due to the issue in the quality of the batter. And quality wasn't the only issue here. जब आप खुले में इडली डोसा बैटर सेल करते हो तो वो एक बड़ी रिस्क है, क्योंकि हीट एंड हॉट वेदर की वजह से डोसा बैटर ओवर फर्मेंटेशन से खराब हो सकता है। एंड ऐसा हुआ भी जब Mustafa ने एक जनरल स्टोर ओनर को अपना बैटर सेल किया and lack of cooling storage की वजह से वो बैटर एक ही दिन में खराब हो गया एंड उनके बहुत सारे पैसे भी वेस्ट हो गए। एंड तब उनने सोचा कि इस ready to cook dosa batter को प्लास्टिक बैग्स में सेल करने से अच्छा इस बैटर को एक प्रॉपर कूलिंग पैकेजिंग के साथ सेल किया जाए ताकि स्टोरेज का भी कोई इशू ना आए एंड इस बैटर की स्टोरेज एंड यूज करने की ड्यूरेशन भी इंक्रीज हो जाए। id fresh की पैकेजिंग शुरू से ही बहुत अट्रैक्टिव थी एंड इजी टू यूज थी, जिसने उनके प्रोडक्ट को बाकियों से बहुत डिफरेंट बनाया। एंड मोर ओवर उनने अपनी सप्लाई चेन भी कुछ इस तरह से बिल्ड करी थी कि उनके फैक्ट्री से रोज न्यू बैटर के पैकेजेस डिस्पैच होते थे ताकि कस्टमर्स को हमेशा फ्रेश प्रोडक्ट्स डिलीवर हो सकें। बट सिर्फ अपने प्रोडक्ट को अच्छा एंड यूनिक बनाने से सब कुछ नहीं हो जाता। id fresh के रेडी टू यूज बैटर्स में कोई भी प्रिजर्वेटिव्स यूज नहीं किए जाते थे, जिससे उसको एक प्रॉपर होममेड वाला फील मिलता था। बट ये चीज कस्टमर्स को कैसे और कौन बताएगा? एंड तब उस टाइम पे iD को marketing और एड कैंपेन्स के ऊपर बहुत सारा पैसा खर्च नहीं करना था। एंड तब उनने खोज के निकाला एक marketing का बहुत यूनिक वे जिससे उनकी प्रोडक्ट की ब्रांडिंग भी हो गई एंड उनने बहुत सारे कस्टमर्स को एंड तब उनने खोज के निकाला एक यूनिक वे जिससे उनके प्रोडक्ट की ब्रांडिंग भी हो गई एंड कस्टमर्स ने उनके प्रोडक्ट की क्वालिटी को भी टेस्ट कर लिया। एंड सो इसको टेस्ट करने के लिए Mustafa एंड उनकी टीम ने ओपन करी iD Trust shops. So trust shops का फंडा बहुत सिंपल था। Mustafa को पता था कि id fresh के प्रोडक्ट्स हाई क्वालिटी के हैं एंड वो चाहते थे कि कस्टमर इसको फर्स्ट हैंड टेस्ट करके खुद ही ट्रस्ट करें कि ये एक होममेड रेसिपी वाला ही बैटर है एंड इसमें कोई प्रिजर्वेटिव्स नहीं है। सो इसके लिए Mustafa बहुत सारी सोसाइटीज एंड कॉर्पोरेट पार्क्स में कूलर सेटअप करने लग गए जिसमें सिर्फ और सिर्फ id fresh के प्रोडक्ट्स ही रखे रहते थे exclusively. But the catch was कि इन कूलर्स में रखे हुए प्रोडक्ट्स को कोई भी सेल करने वाला नहीं था। ये कूलर्स अनलॉक करके रख दिए जाते थे जिसके आसपास ना ही कोई कैमरा था एंड ना ही कोई उसे बेचने वाला। एंड ऐसे सर्कमस्टेंसेस बना दिए जहां एक नॉर्मल कस्टमर को अपने घर के नीचे ही फ्री का इडली डोसा बैटर रखा हुआ मिल रहा था जिसको वो कभी भी बाय करके यूज कर सकते हैं। But although in trust shops के अंदर एक छोटा सा बॉक्स हुआ करता था जहां कोई भी कस्टमर उस बैटर को परचेज करने के बदले में उसकी एमआरपी का जो भी अमाउंट होता था वो उस बॉक्स में डाल के जा सकता था। एंड उसकी कोई टाइमलाइन नहीं थी, वो उसी टाइम भी पे कर सकते थे एंड एक दो हफ्ते बाद भी जाके बॉक्स में पैसे डाल सकते थे। It was a high risk thing जहां पे उनको पता नहीं था कि लोग उसके बदले पे करेंगे या नहीं, क्योंकि हो सकता है कि लोगों को उस प्रोडक्ट की क्वालिटी उतनी पसंद ना आए एंड वो सिर्फ इसलिए उसको टेस्ट कर रहे थे क्योंकि वो प्रोडक्ट उनको फ्री में मिल रहा था। बट इन दिस सिचुएशन एक और केस ये भी था कि हो सकता था उन कस्टमर्स को आईडी के इडली डोसा बैटर इतने पसंद आ जाते कि वो उसे यूज करने के बाद उस इडली डोसा बैटर के पैसे उस बॉक्स में डाल के चले जाते। So it was important for Mustafa to actually test and evaluate this idea कि क्या इससे सच में प्रॉफिटेबिलिटी अचीव हो सकती है या इससे पैसे बन सकते हैं कि नहीं। एंड ये भी चीज़ उनको समझना ज़रूरी था कि आईडी के ये प्रोडक्ट्स को वो इसी चक्कर में फ्री में बेचते हुए ना रह जाएं। So let us understand a quick maths behind the profitability method of the iD Trust shops. iD Fresh का एक इडली डोसा बैटर का पैकेट 110 रुपीस का आता है। So if you consider a case कि आईडी ये प्रोडक्ट्स को रिटेल शॉप्स में जाके सेल करता है तो देखते हैं कि वहां पे आईडी का कितना प्रॉफिट बनेगा। ऑन एवरेज इंडिया में रिटेल शॉप का मार्जिन 10 टू 40% का होता है। सो अगर हम एक सौ दस रुपए में से 40% का रिटेल मार्जिन ले लें एंड 40% और भी एडिशनल खर्चे के जैसे material, logistics and other expenses का, देन एक एक सौ दस रुपए के बैटर के पैकेट में से 80% का मार्जिन तो एक्सपेंसेस में ही चला गया। एंड टेक्निकली id fresh ने इस पैकेट के ऊपर 20% का मतलब बाईस रुपए का प्रॉफिट बनाया। अब सपोज कि आईडी रिटेल की जगह इन्हीं बैटर्स को ट्रस्ट शॉप्स में जाके बेच रहा है तो वहां पे कूलर, इलेक्ट्रिसिटी एंड रेंट का एडिशनल खर्चा भी होगा। मतलब अगर कस्टमर उन बैटर्स के बदले उनको पे नहीं करते हैं तो वो हैवी लॉसेस में आ सकते हैं। अब it is also important to understand the ideology behind कि आईडी ने ये ट्रस्ट शॉप नाम क्यों रखा था। ट्रस्ट शॉप्स उसका नाम रखा ही इसलिए गया था क्योंकि the company believed that there still a lot of trust left in the people and they could have counted on the people कि वो इन प्रोडक्ट्स के बदले में अपने अकॉर्डिंग पूरा या एटलीस्ट कुछ अमाउंट वो ट्रस्ट बॉक्स में ड्रॉप करके जाएंगे। And this is where the idea of the trust shops became successful. Trust shops को इंस्टॉल करने के कुछ महीनों बाद रिजल्ट्स को कैलकुलेट करने के बाद ये पता चला कि आईडी ने अपने प्रोडक्ट्स के बदले में इस कॉस्ट का 90% तक रिकवर किया है through these trust shops. And this implied two things. एक तो कि आईडी के प्रोडक्ट सच में हाई क्वालिटी के हैं एंड फ्रेश हैं, तभी लोग उनको रिपीट परचेज करने आ रहे हैं। एंड दूसरा कि विदाउट एनी सेल्समैन भी आप लोगों पे ट्रस्ट कर सकते हो कि वो आपके प्रोडक्ट्स लेकर उनके बदले में पैसा कंपनी को जरूर देके जाएंगे। And this proved right with results जब आईडी ने अपने पैकेट्स के बदले में 90% तक के प्रॉफिट्स कमाए इन ट्रस्ट शॉप्स के through. And the more beautiful thing about this trust shops is कि आईडी के ये ट्रस्ट शॉप्स आज भी चलते हैं एंड फुली प्रॉफिटेबल हैं। And this was the genius marketing strategy जो iD company ने यूज करी अपने प्रोडक्ट्स को फर्स्ट हैंड कस्टमर से टेस्ट करवाने के लिए। एंड ना ही उनने सिर्फ टेस्ट किया, उनको वहां से कस्टमर का फीडबैक भी मिल गया एंड उनने iD के नाम का एक बहुत अच्छा ब्रांड भी बिल्ड कर दिया वेरी ऑर्गेनिकली। एंड अपनी मार्केटिंग के ऊपर भी पैसा बर्बाद ना करते हुए प्रॉफिटेबिलिटी के दम पे ये मार्केटिंग कैंपेन उन्होंने रन किया। And so now it is the time to understand the key takeaways from this marketing case study of iD Trust Shops. The number one key takeaway is the freemium model of marketing. iD Trust Shops के थ्रू iD ने ना ही सिर्फ अपने प्रोडक्ट्स की टेस्टिंग करी बट फ्री में अपने प्रोडक्ट्स लेकर फर्स्ट हैंड कस्टमर फीडबैक भी लिया, जिससे उनको प्रूफ मिला कि उनके प्रोडक्ट सच में अच्छे हैं एंड लोग उनको खरीदना पसंद करेंगे, which give them the heads up कि अब वो रिटेल मार्केट में जाके भी अपने प्रोडक्ट्स को सेल कर सकते हैं। The second biggest takeaway is the cost saving strategy. iD ने ये ट्रस्ट शॉप सेटअप करके कुछ करोड़ों या लाखों रुपए सेव किए हैं दूसरे टाइप्स के मार्केटिंग जो ऑफलाइन या एड कैंपेन्स के थ्रू होती हैं उनमें ना इन्वेस्ट करके। वो चाहते तो पैसा रेस करके नॉर्मल मार्केटिंग कर सकते थे, बट iD शॉप्स के थ्रू उनने फ्री में प्रोडक्ट्स देकर ना ही सिर्फ अपने ब्रांड वैल्यू क्रिएट करी बट प्रॉफिट्स भी जनरेट किए, क्योंकि लोग जेन्युइनली उनके प्रोडक्ट्स को पसंद करके पे बैक कर रहे थे। The third biggest takeaway is कि focusing more on the product rather than the marketing. The one genius takeaway was also कि जब भी आप कोई स्टार्टअप बिल्ड कर रहे हो तो डोंट जस्ट थिंक अबाउट कि आप कितने लोगों को वो सेल कर पाओगे या आप किस टाइप से उसको मार्केट करोगे, बट आपका पहला फोकस होना चाहिए अपने प्रोडक्ट को इतना सॉलिड बनाने पे कि जब भी आपका प्रोडक्ट मार्केट में आपके लॉन्च हो एंड जब भी आप उसकी मार्केटिंग करो एंड उसको सेल करो तो लोग उसको रिटर्न खरीदने आए। अगर आपका प्रोडक्ट अच्छा ही नहीं होगा तो आपकी जीनियस मार्केटिंग के थ्रू भी लोग उसको एक बार खरीद लेंगे बट वो कस्टमर आपकी रिटर्न कस्टमर नहीं बनेंगे। Coming back to the stats of the iD company, iD का 2022 का रेवेन्यू 454 करोड़ का था as compare to 404 crore in 2021, but apparently they are still not very profitable as उनने 2022 में 71 करोड़ के लॉसेज रिकॉर्ड किए थे जो कि 3x हायर थे as compare to 27 crore of losses in 2021। वो लॉस में मेनली अभी इसलिए भी हैं क्योंकि ready to eat food industry is a major category and small margin की वजह से प्रॉफिट कमाना ग्लोबल कंपीटिंग ब्रांड्स के साथ में is a very difficult thing. And इसलिए iD की ये जीनियस मार्केटिंग जरूर थी but still as a company वो अभी भी लॉस में है क्योंकि consumer good and ready to eat food industry में प्रॉफिट मार्जिन बहुत ही टाइट होते हैं एंड बहुत कम होते हैं, जिसमें प्रॉफिटेबिलिटी अचीव करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। And so that is it for today's video guys. I hope कि अगर आपको आज ये वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक का बटन जरूर दबा देना, उसके साइड में आपको सब्सक्राइब भी मिलेगा। Do click that subscribe button because we release 2 videos every week. And also do comment below what are your learnings from this story. Now I will meet you in the next video very very soon. Until then, bye bye.